प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है राज्य मध्य प्रदेश के जिले Mandla की क्षेत्रीय संरचना। जिले के Bijadandi ब्लॉक का कटंगी गांव और Narayanganj ब्लॉक के परतला व डुंगरिया गांव छोटी बड़ी पहाड़ियों से घिरे हुए हैं। प्राकृतिक जल संसाधनों के संरक्षण और सुचारू प्रबंधन के लिए एक गैर सरकारी संस्था Royal Bank of Scotland Foundation द्वारा तीन वर्षीय योजनाबद्ध कार्यक्रम वर्ष दो हज़ार नौ के जनवरी माह में शुरू किया गया। क्षेत्रीय ग्रामीणों की भागीदारी सुनिश्चित कर प्रत्येक गांव में विभिन्न समितियों का गठन किया गया। समितियों में विलेज वाटरशेड कमेटी, निगरानी समिति, संयुक्त महिला समिति आदि की भूमिका मुख्य रही।
हमारे पास में साधन नहीं थे, पानी का प्रबंध नहीं था, हमारे पास में मशीन मोटर पाइप नहीं थे। जब वाटर सेट यहाँ आया, समिति के द्वारा एक्शन प्लान बना करके प्रस्ताव किए और उस प्रस्ताव के माध्यम से फिर हम सभी लोग वितरण किए साहब, जिसको आवश्यकता के आधार पे, जैसे हम लोग पाइप लिए, कोई मोटर लिए, कोई क्या। जब ये उपलब्ध हुए सर, तब हम हमारे खेतों में सिंचाई का साधन पर्याप्त हो गया।
बरसाती जल के तेज बहाव को रोकने के लिए पहाड़ियों के ढलुआ क्षेत्र में बोल्डर लगाकर जगह जगह रोक लगाई गई। जल एकत्रीकरण के लिए लंबी गहरी नालियों यानी ट्रेंचेस का निर्माण किया गया। पहाड़ियों की तलहटी पर बने खेतों में जल एकत्रीकरण के लिए गड्ढे खोदे गए। खेतों की मेढ़ पर वृक्षारोपण किया गया। इतना ही नहीं, बहते जल पर रोक लगाने के लिए चेक डैम का निर्माण किया गया। परिणाम स्वरूप आज इन ग्रामीण क्षेत्रों में साल भर सिंचाई जल उपलब्ध है। यही कारण है कि आज ये क्षेत्र हरा भरा है। श्री विधि से खेती के कारण अनाज की किस्म बेहतर हुई है, उत्पादन भी बढ़ा है। विभिन्न स्वयं सहायता समूहों के सक्रिय होने से क्षेत्र की महिलाएं आर्थिक और सामाजिक रूप से सशक्त हुई हैं। आपस में छोटे छोटे लेन देन करते हुए कई महिला स्वयं सहायता समूह स्वरोजगार की राह पर हैं।
पहले पलायन में जाया करते थे तो बच्चों को भी साथ में ले जाया करते थे, तो बच्चों को हम स्कूल नहीं भेजा पाए। और जब से हमारे यहाँ संस्था आया तब से हमारे गांव में पलायन में हम बाहर जाना रुका हुआ। इससे हमको बच्चों को भी स्कूल भेज रहे हैं, पलायन में हम बाहर नहीं जा रहे हैं, बच्चों को अच्छा संस्कार दे रहे हैं।
स्वच्छ पेयजल के लिए इन गांवों में हैंडपंप लगाए गए हैं। ग्रामवासियों की जरूरत के मुताबिक कुओं का निर्माण भी किया गया है। गाय भैंस के गोबर का बेहतर इस्तेमाल हो, साथ ही ग्रामीणों को बायोगैस मिलती रहे, इसके लिए गोबर गैस प्लांट लगाए गए हैं।
पहले हम लोग लकड़ी बहुत ढूलते थे, चूल्हा जलाते थे, धुआं ही धुआं, आँखें भी खराब होती थी। अब है गैस में बनाते हैं तो समय का बचत, बर्तन मांजो तो भी समय बचत, मेहनत भी कम लगता है और अच्छे से समय में खाना मिल जाता है।
यहां इस बात का जिक्र महत्वपूर्ण होगा कि दिसंबर दो हज़ार ग्यारह में प्रोजेक्ट के पूरा होने पर भी ग्रामीणों ने अपनी कोशिशों का सिलसिला जारी रखा है। नतीजा, यहां खुशहाली के रंग दिन ब दिन गहरे हो रहे हैं।